ये देखें ये है वो जावा मस्जिद जहाँ पर कुछी दिर पहले क्रेन के सरी पूरे सामने के अवैद निर्मार को ठा दिया गया है। दोस्तो हमेशा से ही इस बात पर बहस चुड़ी रहती है कि मगल खाल में मंदरों को तोड़कर मस्जिदों का नर्मार हुआ था या नहीं। एक पक्ष मगलों द्वारा हुए अन्याई का बदला लेना चाहता है और दूसरा पक्ष इन सभी दावों को जुटलाता है। कौन सई है कौन गलत किसके दावे सच्चे हैं और किसके जूटे इसका फैसला तो कोट ही कर देगा मगर इन सभी के बीच एक और मस्जिद को लेकर विवाद हो गया है। मस्जिद के नीचे भगवान श्रक्रश्न की प्राचीन मूर्थियां होने की बात कही जा रही है। दावा किया गया है कि औरंग जेव ने अपने साच्चन काल में मंदर को तोड़कर मस्जिद बनवाई थी। और उसी मस्जिद के सीडियों के नीचे बगवान केशव देव की पवित्र मूर्थियां बिदफन की गई थी। और आज भी उनी सीडियों के नीचे दफन है। क्या है पूरा मामला और किस मस्जिद की होगी खुदा ही आईए आपको पूरी जानकारे विस्तार से बताते हैं। वीडियो को अन तक जरूर देखेगा। वीडियो अच्छे लगी हो तो इसे लाइक और शेयर कर दीजेगा। दोस्तो पिछले साल 2022 में ग्यान बापी मामले ने पूरे देश भर में सुर्ख्या बटोरी थी। हिंदू पक्ष का कहना था कि ग्यान बापी मजज़िद को और इंग जेब ने बनवाया था और उसने इसे काश्री विश्वनात मंदर का एक हस्सा तोड़कर बनवाया था। वहीं हिंदु पक्ष ने भी ये दावा किया था कि मस्जद के अंदर घगबान की मूर्थिया भी हैं और उन्हें मस्जद के अंदर पूजा करनी के अनुमती दी जाए। मुस्लिम पक्ष ने इन सभी दावों को सिरे से नाकार दिया था एक तरफ जहाँ इस मामले पर कोट में सुनवाई हो रही थी वही दूसरी तरफ मीडिया और लोगों में बहस का दौर चल रहा था कोट ने ग्यान बापी मस्जद में तीन दिन का सर्वे करने का ओडर दिया था और जब ग्यान बापी का सर्वे और जाच होई तो हिंदू पक्ष ने दावा किया कि मस्जद के अंदर से श्रिफलिंग निकला है हलाकि इस पर मुस्लिम पक्ष ने का कि जिसे हिंदू पक्ष शिवलिंग समझ रहा है दरसल वा एक फवारा है दोस्तो दोनों ही पक्षों के बीच इस बात पर बहुत बात बिबाद हुआ था ग्यान बापी मामला अभी तक कूट में लंबे थै ग्यान बापी को लेकर इत्यासकारों में भी दोगुट बन गए थे कुछ इत्यासकारों ने हिंदू पक्षों के इन दावों को स्विकार किया था और उन्हें समर्थन देते वे ग्यान बापी की जाँच की मांग की थी वह मस्जिद ग्यानबापी के नाम से मशूर हुई और मंदिर को काशिव श्वनात मंदर कहा जाता है ग्यानबापी को लेकर अभी मामला पूरी तरह से सुलजा भी नहीं था कि ग्यानबापी के पाथ उत्तर प्रदेश में और भी कई जगे मंदर और मस्जिद विवाद पर मुस्लिम और हिंदू पक्ष आमने सामने आए मतुरा के कृष्ण जन भूमी और शाही इदगाह को लेकर भी मामला कोट में पहुँचा इस मामले में कोट ने अभी कई फैसला नहीं सुनाया है और फैसले को सुरक्षित रहा है इस पीच अब जामा मस्जिद को लेकर भी विवाद चुरू हो गया है इसके पक्ष में उन्होंने कई सबूत और दावे पेश किये हैं एक तरफ हिंदू पक्ष का कहना है कि औरंग जेब ने अपने श्ट्रासन काल में हिंदू का दमन किया था और मंदरों को तूड कर मस्जदों को बनवाया था और आगरा के केशव देव मंदर भी औरंग जेब नहीं दोड़वाया था भगवान केशव देव की मूर्ती को औरंग जेब ने आगरा की जामा मस्जद की सीडियों में दफन करवा दिया था हिंदु पक्ष ने उन मूर्तियों को खोद कर निकालने की और हिंदु पक्ष को सौपनी की मांग की है हिंदु पक्ष का कहना है कि सीडियों से होते हुए मुसल्मान मस्जिद में जाते हैं और हमारे भगमान को पैरोतले रौनते हैं ये हिंदु देवी देवताओं का अपमान है आपको बदा दे कि भागबत आचारे ठाकुर देव की नंदन ने आगरा में हुए अपने धार्मिक कारिकरम के दौरान इस मामले को उठाया था आगरा में हुए अपने इस कारिकरम में उन्होंने OTT प्लैटफॉर्म को भी अपना निशाना बनाते वे का था कि OTT पर आने वाले वेब सरीज हमारे बच्चों को बिगाड रही है और ये हमारे संस्कुरती के खिलाफ है समाज में अशलीलता बढ़ रही है इसे रोकने के लिए सरकार को कुछ थोस खदम उठाने चाहिए मगर जामा मस्जद को लेकर दिया गया उनका बयान जादा सुर्क्या बटोर कर ले गया उन्होंने दावा कि जामा मस्जद के नीचे वगवान केशवदीव की मूर्तियां दफन है उनका दावा है कि औरंग जेव के उपर लिखी किताब मासीरे आलमगीरी में इस बात का जिक्र मिलता है कि औरंग जेव ने केशवदीव का मंदर तुडवा कर उनकी मूर्तियों को आगरा की जामा मस्जद में दफन करवाया था देवकी नंदन जी ने ये भी कहा है कि उन्होंने मुस्लिम पक्ष से विनिती की थी कि वा जामा मस्जद के खुदाई करवा कर मूर्तियां उन्हें सौब दे उसको जो भी खर्चा होगा वा खुद ही उठा लेंगे बगर मुस्लिम पक्ष ने उनकी बात को नजर अंदाज कर दिया मुस्लिम पक्ष के जवाब ना देने के बाद ही देवकी नंदन जी ने कोट का दर्वाजा खटकटाया है उन्होंने कोट में अपील की है कि सीडियों के खुदाई करके मूर्तियों को ने सौब दिया जाए इस मामले में कोट ने 31 मई को फैसला सुनाने का ओर्डर दिया है कोट ने इस मामले में जावा मस्जद, इंतजामियां, कमीटी, छोटी मस्जद, दिवाने खास, जहां आरा मस्जद, आगरा किलास, सुनी, सेंट्रल बबोड, लकनव और श्रिकृष्ण सेवा संस्थान को 39 चारी किया है पर 31 को कोट में अपना पक्ष रखने का हुक्म में दिया है ठाकुर देव की नंदन ने अपने दाओ को साबित करने के लिए पक्ता सबोत पेश करने की भी बात कई है ठाकुर देव की नंदन का कहना है कि औरंग जेब के शासनकाल में हिंदू के दमन की बात किसी से चुपी नहीं है और उसने अपनी पूरी सल्तनत में हिंदू मंदरों को तोड़ कर मजजदों को बनवाया था वह कटर हिंदु विरोधी था और उसने ही मतुरा मेस्तित भगवान केशव देव का मंदर 1670 इसवी में तुड़वाया था मंदर की जगा पर ही जामा मजजद का नर्माहन किया गया था उसके सीरियों के नीचे ही केशव देव की मूर्तियों को दफन भी कर दिया गया था ठाकुर देव की नंदन ने आगे कहा कि औरंग्जी बच्छे से जानता था कि मतुरा भगवान शुक्रश्न की भूमी है मगर बावजूद इसके उसने इसका नाम बदल कर इसलामाबाद कर दिया था अपने बयानों में ठाकुर देव की नंदन ने ये भी कहा है कि उन्हें मस्जद की जमीन से कोई लेना देना नहीं है और वा मुस्लिम पक्ष चाहे तो अपनी अबादत करते रहे मगर हमारे इश्ट देव की मूर्तियों को पैरो तले रौंते हुए हमारी भावनाओं को ठेसना पहुंचाए इसके उलट कुछ ये थासकारों का मानना है कि ये सबी दावे बेबनियादी हैं और इसमें कोई सच्चाही नहीं है हलाकि कोच एते हासकारों का मानना है कि ठाकुर देव की नंदन ने जो दावी किये वो सच है श्रकृष्ण जन भूमी सर्रक्षित सेवा ट्रस्ट के सर्रक्षक एमम कथा व्यास देव की नंदन महाराज के इन दावों के बाद अब मुस्लिम पक्ष की तरफ से जवाब की आशा की जा रही है कोट की तरफ से दोनों पक्षों की बाते सुनी चाएंगी और इस पर क्या फैसला आएगा ये तो कोट ही तै करेगा दोस्तो मंदर और मस्जद विबाद में अक्सर ही मीडिया चैनल्स टी आर पी लेने का काम करते हैं कि इस दोरान हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि कोट जो भी फैसला करेगा वह सही होगा चाहे वह किसी के पक्ष में हो या किसी के बिपक्ष में क्योंकि जीत तो किसी एक पक्ष की होगी ऐसे में आपसी सौहार नहीं भूलना चाहिए एतिहांस के साथ बिना किसी छेड़ चार के निस्पक्ष रूप से इस मामले को भी कोट अपना फैसला सुनाएगा मगर कोट के फैसले से कितने लोग खुश रहेंगे और कितने लोग को दुख होगा ये कहना जरा मुश्किल है बरहाल जो सच होगा वो तो सामने आएगा ही जूट जादा देर तक फलता फूलता नहीं है उमीद है इस मामले में भी सच्चाई कि ही जीत होगी आपका इसके बारे में क्या सूचना है हमें कॉमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो अची लगी हो तो इसे लाइक और शेयर भी करना मत बूलिएगा इस तरह की फैक्ट बेश्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजे और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नई वीडियो के अपडेट सबसे पहले आप तक पहाँचे आप से फ़र मुलाकात होगी एक अगली वीडियो में बाई बाई दोस्तों आपको स्क्रीन पर दो और वीडियो दिखाई दे रही हैं जिससे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें